व्लाव में व्लाव पिछे खड़ी एंपनी घ्लैमर, और विजुम आज वांग नगवाने आये हैं पूरा वीडियो एट से टेंगेंगेंगा पूब केसे लगदी गलैमर फॉरा वीडियो एट से पर देखेंगेंगे, कैसे अज़े लखती हैं देख सकते हैं पुरा वाइदर खुल लाए गाड़ी का वाइदर खुल लेंग बाद तब इसका कनेक्शन होगा कपलर टू कपलर करेंगे कपलर टू कपलर रहा पुरा अपको अपको कुन सथ आई गाड़ के एक वायर नहीं कटेगे ना ये में दिक्कति है कि लोग पूछेंगे ना यूट्यूब पे ग्लैमर होगा वीटू डालते हैं रिव्यू पूरा तुम लोग कमेंट करके हमको पूछेंगे फिर रोज का हमारा यहीं काओ अब्साइड है उसके नाम है यूट्यूब पे यूट्यूब पे यूट्यूब पे यह सब देगा हो अच्छा इस्स्ताग्राम पे भी होगा चली फॉलो कर लेते हैं देख सकते हैं वायर खुल चुका है गाड़ी का और अब होने वाली यह प्रॉपर वायरिंग तो वीडियों को आपने रहेगा क्योंकि यूट्यूब पे ऐसी कोई भी वीडियो भी तक नहीं पड़ी है ग्लैमर एक्स्टेक या नॉर्मल ग्लैमर में भी फॉग लाइट लगते हुए मैंने नहीं देखा यूट्यूब पे और वीडियो असी लग रही हो तो वीडियो क करेंगे उसके बाद से इन दूनों का कनेक्षिन जो है वो ले जाकर में जोड़ देंगे LIKE कि और SHipper में जोड़ने से पहले साथ कहे उसमें जोड़ने और एक अर्थिंग के लिए धां आ वेगे सकते हैं और यहां पर एक ज़िए आपको clear करना चाहते हैं कि देखिए जो भाया वायर जो छील नहीं है इसमें कोई भी गाड़ी की वायर नहीं है और यह जो वायर है यह जो switch की जो वायर है जो अपनी screen पर आप देख सकते हैं यह उसकी वायर है तो ऐसा बिलकुल भी मत सोचिएगा क कि बाइक की वायर छील दी गई है वारेंटी वायर हो जाएगी यह ऐसा कोई शू है या electronic गाड़ी है या बिये 6 गाड़ी है तो इसमें कोई दिक्कत आएगी ऐसा कुछ भी नहीं है यह मैं आपको clear कर देना चाहता हूं कि यह जो वायर जो छीला इन्होंने यह जो switch लगती की है on off की उसकी वायर है और इसके लावा एक और वीडियो आने वाली है तो वह रहेगी इसके double indicator के उपर यानी hazard light के उपर glamour के तो चैनलों को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे सब्सक्राइब कर लीजिए देख सकते हैं बिल्कुल प्रॉपर वायरिंग के थ्रू भाह करेंगे और जॉइंट करने के बाद देखिए कितने असानी से यह हैट लाइट वाले उसमें एक को पॉजिटिव से एक को निगेटिव से जोड़ देंगे बैटरी के टर्मिनल में और सिंप्ली बस कप्लर को प्लक कर देंगे और यह जो रहेगा सिस्टम यह पूरा आपका इगनीशन से रहेगा यानि जब की ओन होगी तभी यह ओन होगा की ओफ रहेगी तब यह ओन नहीं हो सकता है तो कुछ इस तरह का कैनेक्शन इनोंने बनाएया है और बढ़ी असानी से मातर 15 मिनट के अंदर पूरा कैनेशन उननने कर दिया 15 से 20 मिनट के अंदर देख सकते हैं आप अब जो अलग से वायर लगाया था इनोंने क्योंकि जो फॉग लाइट के साथ में जो वायर आई थी वो अच्छी नहीं थी इसलिए रहने थोड़ी से वायर काट के अलग से लगाई देख लिजे इसको दूसरे टर्मिनल में जोड़ेंगे कपलर के जिससे कि इसको प्रॉपर कनेक्शन मिल सके ये लेडी को अन होने के लिए और उसमें प्लक करने के बाद जो दूसरा वाला जो कपलर रहता है उसको भी ये जोइंट कर देंगे वापस से और हो गया कनेक्शन अब लास्ट में जो बारी आती है वो है इसकी टेस्टिंग की ये टेस्टिंग कैसे करनी है तो टेस्टिंग के सामें बता दें आपको कि इसका जो ग्राउंड यानि अर्थ है वो नहीं मिल ला था लेकिन वो भी बस एक वायर उन्होंने देख सकते हैं लेफ्ट से राइट की और उसका जो ground है वो मिल गया left side करना के मतलब है कि आप किसी भी metal के साथ में उसको जोड दीजे या metal के साथ में connection दे दीजे तो उन्हेंने इसको stand के साथ में दे दिया और वो on हो गया बेना किसी दिक्कत के देख सकते हैं on हो चुका है और ignition के साथ में ही है ये ignition मतलब चाभी के साथ में on या off उसके बाद देखिए अब वापस से वाइजर लगाने का समय आ गया और जैसा iisities उन्होंने निकाला था वैसे इन्होंने लगा भी दिया और ये पहली वीडियो है इस पे क्योंकि बहुत से लोग डरते हैं कि यह electronic गाड़ी है तो वीडियो को लाइक करिए अगर अभी तक देख रहा है वीडियो को देख लिजाए as it is जैसा उन्होंने निकाला था बिल्कुल भी उसी तरह से उसको जोड दिया और सच मुछ में ये जो तो फॉग लाइट है ये काफी पाउरफुल है रात के समय इसका भी आप मैं आपको डेमो दिखाऊंगा भी आगे तो वीडियो बने रहीएगा मैं आपको इसका हाइवे पे और उसी के साथ साथ में बिल्कुल अंधेरे वाले जगा पे भी आपको दिखा दूंगा तो दे दिख सकते हैं इसा कुछ इसका स्टॉक बल्ग दिखाई देता है और समय आप इस्ट्रीट लाइट लगी हुई है और अब मोमेंट आफ रियाल्टी है मोमेंट आफ प्रूथ दिखा देते हैं आको कि कैसे इसका जो फॉग लैंप लगा हुआ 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 है पाता नहीं कै किसी शांत जगा पर बिल्कुल कि कितना इसका थ्रो है कैसे कैसे क्या क्या है सब तो देख सकते हैं इसका स्टॉक लैंप जो की ग्लैमर में आता है पहले से और इसकी लाइट भी कापी अच्छी है अगर इसकी के बाद सीटी सीटी में चलना हो मुझको तो इसको लेकर हाईवे पर चलना पड़ता है इस काड़न से मुझको फॉग लैंप लगाना पड़ा साई साथ में मैंने इसमें एक और काम करवाया है डबल इंडिकेटर का दो उसकी वीडियो भी आने ही वाली है इसके बाद उसकी वीडियो आईगी तो चला देखे दिखाता हूँ अब आपको जो इसका असली मजा है तो इस अपनी कैमरा के तर रिकॉर्ड करपाएगा देख दीजिए कितना ज्यादा रोश्णी समय है और दिखाई दे रहा है कोई समस्या नहीं है देख सकते हैं और हाइवे पे तो बिल्कुल सांदार पता नहीं कितना कैमरा रिकॉर्ड कर रहा है मुझको नहीं पता मुवाइल का लेकिन जो मेरी आखे जो अस्ती में देख रही है मतलब बिल्कुल ही खुश हो गई है फाउग लैम्प लगाने के बाद अब मुझको कर जाए है तो फिना बिल्क कर देख सकते हैं और अब मैं गाड़े लोग से भी दिखाव कर दिखाए देता हूं कीसा दिखाए देता है आगे से अरब गाड़ी की लुक पे तो कोई एसर नहीं करता है कि गाड़ी की लोग खराब आपकी यह अगर बात कर अगर स्विच की तो यह जो स्विच है यह है इसका जो फॉग लाइट लगी उसकी स्विच है मिंडा की अगर अगर आपको भी करवाना है तो करवा सकते हैं कोई दिक्केत नहीं आती यह गाड़ी में ना कोई वारेंटी वाइट हो थी क्योंकि जो कनेक्शन था वो बिल्कुल कपलर टू कपलर हुआ था और बैटरी पे भी कोई असर नहीं करता है तो देख सकते हैं ऐसा खुछ दिखाई देता है धर से और सचमुच में कैमरा बिल्कुल जिस्टिफाई नहीं कर रहा है देखीजे और कोई भी गाड़ी की लुप में कोई प्रभाव नहीं पड़ता इससे और अगर हम रोशनी के बात करें तो देखे कितनी मस्त रोशनी है और जो फैलाव है वह भी बहुत गजब है लाइट का वहलब जो दिक्कत होती थी मुझको पहले हाईवे पर वह मैंने बिल्कुल दूर कर दी है और स्विच भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि स्विच कहा लगवाई उसी के साथ में जो इसका आगला चीज जो मैंने लगवाई है वह इसमें डबल इंडिकेटर का स्विच देख लिजे यहाँ पर डबल इंडिकेटर ब्लिंग कर रहा है